नमस्ते फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? लोग अच्छे होंगे और मैं नीतू स्वागत करती हूँ अपने चैनल में आप सभी का। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं बना रही हूँ बत्थू का साग है ये। तो इसमें जो जड़ सहित है, ये मैं मार्केट से लाई थी। तो इसमें ना जड़ लगा हुआ ही बांधते हैं, मुट्ठा बाँध के बेचते हैं। तो बनाने में बहुत दिक्कत हो रही थी क्योंकि हमारे साइड जो बथुआ का साग मिलता है मार्केट में, या फिर तो खेतों से भी तोड़ के लाते हैं हाथ से, और मार्केट में भी हाथ से ही तोड़ के बेचते हैं। और यहाँ पे जड़ समेत जो है कि फ्रेंड्स बेचते हैं। और देखिए बनाने में कितना ज़्यादा परेशानी हो रही थी, लेकिन कोई बात नहीं है मेहनत करने में, क्योंकि मेहनत जिसमें करते हैं वो काम बहुत अच्छा होता है, रंग लाती है। क्योंकि हमसे ज़्यादा तो किसान मेहनत करते हैं मेहनत करके इसे उगाते हैं खेत में, हम तो बस खाते हैं तो इतना सा मेहनत कुछ भी नहीं है। और ये है बथुआ का साग तो फ्रेंड्स साल में एक बार ही मिलता है, ठंड के मौसम में ही मिलती है, जैसे फरवरी, मार्च, ये सब मंथ में ये मिलती है बथुआ की साग और बहुत अच्छी लगती है बथुआ की साग बना के खाने में फ्रेंड्स। तो मैं तो बनाने वाला वीडियो नहीं शूट की थी, बस इसे बना रही थी, काट रही थी, तो मैं सोची थोड़ा सा आप लोग के साथ भी शेयर कर लेती हूँ फ्रेंड्स। तो ज़रूर खाना बथुआ का साग बहुत अच्छा लगता है, रोटी चावल के साथ में खाइए तो बहुत स्वादिष्ट लगती है फ्रेंड्स। और यहाँ पे मैं पालक साग भी बना रही थी, उसे भी बनाना है, उसकी मैं दाल भाजी बनाऊँगी और बथुआ का साग बनाऊँगी आज फ्रेंड्स। तो देखिए इसमें जो है कि जड़ समेत मतलब खेत में बाड़ी में जो लगाते हैं इसे किसान भैया लोग, तो वो यहाँ पे जड़ समेत अलगा के और मुट्ठा बाँध के बेचते हैं। तो उनके पास टाइम कहाँ रहता फ्रेंड्स कि उतना हाथों से तोड़ के मतलब बेचे। तो यहाँ पे ऐसे सारे जितनी भी भाजी है ना, वो ऐसे ही मिलती है। तो देखिए कि एक एक करके मैं सबको पकड़ पकड़ के जड़ को निकाल दूँगी। और खाने में तो मुझे तो बहुत पसंद है ये, और ख़ास करके जो गाँव में होते हैं ना खेतों में, वो तो बहुत स्वादिष्ट लगती है और बहुत अच्छी लगती है वो वाला साग खाने में। और अच्छा तो ये भी लगता है, लेकिन हम लोग क्या है ना अपने घरों में अपने खेतों से जो साग खाते थे बत्थों का, वो तो और स्वादिष्ट लगती थी। फ्रेंड्स तो देखिए यहाँ पे जड़ को मैं निकाल देती हूँ और फिर इसे काट दूँगी और इसे धो के बनाना है क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा मिट्टी है, जड़ समेत है तो इसमें मिट्टी है। तो फ्रेंड्स, जो न्यू है मेरे चैनल पे, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूलना। और यहाँ पे पालक भाजी भी है तो पालक भाजी भी बहुत अच्छी है, इसे भी आप आलू में डाल के बना सकते हो, आलू का पालक पूरी बना सकते हो, पालक की दाल बना सकते हो तो बहुत अच्छी लगती है पालक भी खाने में। और देखिए इसी तरह मैं सारे भाजी को बनाऊंगी फ्रेंड्स तो बने रहना मेरी वीडियो में आप लोग। और देखिए बथुआ की साग, आप लोग ज़रूर बताइएगा कि बथुआ का साग किसको किसको पसंद है फ्रेंड्स। तो जो न्यू है मेरे चैनल पे सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। और यहाँ पे ना मैं रूम में बैठ के ही बना रही थी, यहाँ पे सनलाइट जो है बहुत अच्छी आती है मेरे रूम में। तो देखिए कितना सारा जड़ निकला हुआ है ना, बहुत ज़्यादा जड़ था और मिट्टी भी भरा था फ्रेंड्स इसमें। तो मैं इस बहुत टाइम लगा था इसे बनाने में, तब जा कर के ये बना था। तो देखिए मैं सूप ली हूँ और इसमें काट के रख रही हूँ बत्थू के साग को। हम तो बत्थू के साग ही बोलते हैं फ्रेंड्स, आप लोग क्या बोलते हो तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइए। और देखिए ये जड़ भरा हुआ है और ये है पालक भाजी फ्रेंड्स। तो मिलते हैं एक अच्छे से वीडियो के साथ आप लोग को, और thank you video देखने के लिए, फॉर वॉचिंग।